हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे और आप सभी का स्वागत है आज के इस इवनिंग सेशन के अंदर, जहाँ पे हम crypto के बारे में चर्चा करेंगे, btc इथेरियम के बारे में चर्चा करेंगे, XRP के ऊपर चर्चा करेंगे कि चारों तरफ से एकदम XRP के ऊपर हमला होने लगा था। मतलब कि जब XRP की जब प्राइस गिर रही थी तो हर कोई ये कह रहा था कि XRP ख़त्म हो गया, ख़त्म हो गया, ये हो गया। देखिए XRP जो है चौथे नंबर की बिगेस्ट cryptocurrency है, ओके, और ठीक है उसके ऊपर sec की लगाम लगी हुई है, लॉ सूट्स लगाए गए हैं और अभी इसका केस चल रहा है और कुछ ना कुछ तब्दीली ज़रूर आ सकती है, कुछ ना कुछ इसमें रिलीफ मिल सकता है। XRP को कैसे मिल सकता है मैं आपको बताऊंगा। कुछ पुराने कुछ और लॉ सूट्स भी हैं जो sec ने लगाए हैं, आ, उनको मद्देनज़र रख के हम XRP पे थोड़ा सा बात करेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है XRP को जानना और समझना भी, ठीक है। इन टर्म्स ऑफ प्रॉफिट की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप crypto में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपका मेन फोकस होना चाहिए should be on profit, okay, कि कब सही मौका है, किस कॉइन के अंदर अगर हम डिप में बाय करते हैं हमें अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। XRP की अगर हम बात करते हैं तो जब sec का ये न्यूज़ वगैरह आया था तो लगभग 0.20 या 21 के आसपास गिरा था और वहाँ से इसने कितनी लंबी छलांग लगाई, if you calculate near about 0.37 के आसपास 50% से ज़्यादा की उछाल आई, ओके। तो उस डिप में भी बाय की होती, मैंने लास्ट वीडियो में भी कहा है कि मैं बाय करने वाला हूँ, ओके, because I know कि यहाँ से 0.35 या 0.37 के आसपास इस पर जंप ज़रूर आएगा क्योंकि इतना नीचे गिरा है, वहाँ तक ज़रूर जाएगा, वहाँ पे थोड़ा सा स्टेबल रहेगा और हो सकता है कि 0.60, 0.75 आने में वक्त लगे, ओके। और प्राइस रातों रात वापस ऊपर पुश हुआ, अच्छा खासा मुनाफा मिला, प्रॉफिट लो निकल लो, ओके। अब बहुत सारे लोगों का ये सोचना है कि रातों रात ऐसा क्या हुआ कि XRP जो है 50% की छलांग लग गई। अब देखिए, आप और हमको सबको मालूम है कि sec के जो चेयरमैन थे जिन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया है, जे क्लेटन, उनकी तरफ से हमेशा नेगेटिविटी आती थी crypto को लेके, और उनकी जगह जो नए चेयरमैन आए हैं उनका नाम है एलेड रॉयजमैन, और इनको कहा जाता है कि ये प्रो crypto हैं, मतलब कि crypto को समझते हैं, उसकी तरफ थोड़े रहते हैं। अब लेकिन जो लॉयर हैं, ठीक है, sec की तरफ से जो लॉयर वगैरह हैं, आ, उनका ये भी कहना है कि भाई ये जो लीडरशिप चेंज होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, और उनका ये भी कहना है कि हो सकता है कि XRP का प्राइस यहाँ से 99% और नीचे गिर सकता है, ठीक है, बट we never know, हम देखते हैं आगे क्या हो सकता है। तो यही सोच के कि XRP के ऊपर ये जो लॉ सूट लगा है उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रिलीफ मिल सकती है, एंड फॉर that reason बहुत सारे लोगों ने ये सोचा, विल्स ने ये सोचा कि this is the right dip to buy some XRP in dip, ठीक है, इसलिए इसमें बाइंग हुई है, प्राइस ऊपर है, थोड़ा हॉल्ट पे चल रहा है, ठीक है। और क्यों मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत रिलीफ मिल सकता है XRP को, क्योंकि कुछ और केसेस थे पहले, ओके, जैसे 2019 के अंदर कुछ केसेस थे, जैसे कि मैं बताऊं, ब्लॉक वन था जो ईओस के जो क्रिएटर थे उनका था, और उनके ऊपर भी इसी तरह का लॉसूट तैयार किया गया था फ्रॉम sec, और उनके ऊपर भी फ़ाइन लगा था, मतलब कि जितना भी उन्होंने फंड रेस किया था उसका 0.58% जो होता है जो लगभग निकल के आता है 24 मिलियन के आसपास, वो उनके ऊपर फ़ाइन लगा था और उसके बाद से वो अपने ही प्लेटफॉर्म पे लेके आ गई है उसको, ठीक है। तो इस तरह से वो केस एक सुलझा और उसके बाद से और भी जो लॉ सूट्स लगाए गए थे, मैकैफी के ऊपर लगाया गया था कि आप और हमको मालूम है कि ट्विटर के ऊपर जितने भी जो शिट ऑल्ट कॉइन्स वगैरह होते हैं, आईसीओज वगैरह होते हैं, उनकी शीलिंग वगैरह करना, तो उसके ऊपर भी sec की तरफ से उनको अच्छा खासा एक फ़ाइन लगाया गया था। और sec का ये भी मानना है कि मैकफी ने लगभग 23 मिलियन डॉलर आईसीओ के प्रमोशन से कमाया है। और 2019 की बात करें, ओके, 2019 की बात करें तो वहाँ पे किक crypto, के आई के crypto जो था, उसको भी एक पेनल्टी लगी थी लगभग 5 मिलियन डॉलर का, और सेम रीज़न के लिए कि जो अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज़ हैं उसको उसके थ्रू जनरेट करना फंड वगैरह। अब sec इसको क्यों कर रहा है? देखिए, इसके पीछे जो मेन कारण ये है कि bitcoin जो है that is the main crypto currency, इसको ऊपर लेके आया जाए, इसके साथ जो और भी अच्छी करेंसीज हैं उसको ऊपर लेके जाए, और बाकी जो गार्बेज है, कचरा पट्टी जो है cryptocurrency में से उसको निकाला जाए, क्योंकि यही कचरा पट्टी की वजह से आप और हम फंसते हैं और हमारा जो पोर्टफोलियो होता है वो रेड में होता है। आप और हम क्या करते हैं कि भाई ठीक है, भले शिट कॉइन हो, कहीं से न्यूज़ मिली कि ये ऊपर जाने वाला है, हम उसके अंदर इन्वेस्ट करते हैं और प्रॉफिट मिला तो अच्छी बात है, फिर नेक्स्ट टाइम हमारा और मन करता है कि भाई किसी शिट कॉइन के अंदर इन्वेस्ट करें या कॉल आया तो उस पर करें। तो लेकिन ये जो कॉइन्स होते हैं, ठीक है, इनके पीछे कुछ मोटिव नहीं रहता है, गलत तरीके से फंड वगैरह रेस किया जा रहा है। तो sec ये चाहता है कि ये जो गार्बेज पहले क्लीन हो जाए, उसके बाद क्या होगा कि जो सेंट्रल बैंक्स हैं उनका इसके अंदर इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। तो जो बेस है वो क्लीन कर रहे हैं crypto का, एंड I am sure कि इसके बाद जो रहेगा BTC cryptocurrency और अच्छे ढंग से चलेगी। और कुछ खबर ऐसी भी आ रही है फ्रॉम सोर्सेज, मीडिया साइट्स वगैरह है कि XRP के बाद कुछ और कॉइन्स हैं जिनके ऊपर sec की तलवार गिर सकती है। कॉइन है स्टेलर है, कार्डानो है। तो आपने अगर ये दोनों कॉइन भी अगर होल्ड करके रखा है तो थोड़ा सा होशियार हो जाना, क्योंकि मैं जो बता रहा हूँ एज पर द सोर्सेज जो न्यूज़ हैं उनके लेके बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि आज के टाइम पे न्यूज़ ही ऐसी चीज़ है कि अगर चारों तरफ अगर एक न्यूज़ उछल के आ गई तो वो कॉइन गिर जाता है, अगर अच्छी न्यूज़ चारों तरफ आ गई उस कॉइन के बारे में तो वो कॉइन ऊपर उछल जाता है। तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना स्टेलर को लेके और कार्डानो को लेके। नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रॉन के बारे में बात करते हैं, क्योंकि ट्रॉन जो है बहुत खामोश बैठा है, लेकिन एक न्यूज़ अच्छी खासी ये आई है कि ट्रॉन भी लेके आ रहा है, एनएफटी लेके आ रहा है ऑन इट्स TRC 721 platform के ऊपर लेके आ रहा है। और यहाँ पे जो भी टोकन्स होंगे आ, उनकी जो एनएफटी होगी उसकी एक यूनिक वैल्यू होगी। तो हो सकता है इसकी वजह से ट्रॉन के अंदर थोड़ा बहुत प्राइस ऊपर जा सकता है, बट वापस से मैं रिकमेंड नहीं करूँगा ट्रॉन को होल्ड करने की या बाय करने की। Right now we have to only invest in good alt coins और लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव के हिसाब से हमें सोचना है। नेक्स्ट एक बहुत अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ ये है from international blockchain consulting group की तरफ से। uh, उनके जो मेन कंसर्न पर्सन है खुर्रम श्रॉफ, उनका ये कहना है कि आने वाले फ्यूचर के अंदर BTC जो है it's going to replace the bullion market, यानी कि गोल्ड सिल्वर ये सब जो मार्केट है उसको BTC रिप्लेस कर देगा या अच्छी खासी टक्कर दे सकता है, क्योंकि जो वॉल स्ट्रीट है उसको अच्छा खासा इसके अंदर इंटरेस्ट आ रहा है अभी BTC के अंदर। एंड वी ऑल नो कि कॉइनबेस का भी आईपीओ वगैरह सब कुछ आ रहा है। एफटीएक्स के ऊपर भी नज़र रखना, ठीक है, एफटीएक्स एक्सचेंज काफ़ी अच्छा एक्सचेंज है, उसके टोकन्स वगैरह पे भी नज़र रखना, इसके ऊपर मैं अलग से कवर करूँगा, ठीक है। और उनका ये भी कहना है कि जिस तरह से जो बड़े-बड़े लोग हैं, जैसे आपको पता है माइकल सेलर, माइक्रो स्ट्रेटेजी है, एलन मस्क है और भी बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने ज़्यादा क्वांटिटी में बाय करके रखा है। इस, इसकी वजह से क्या रहेगा, BTC जो रहेगा वो मार्केट पे बहुत कम मिलेगा, ओके, और कम रहेगा और डिमांड जब ज़्यादा रहेगी तो प्राइस अच्छा खासा ऊपर जा सकता है, ओके। नेक्स्ट मैं यहाँ पे बात करूँगा वन इंच की बात करूँगा, ठीक है, वन इंच डॉट एक्सचेंज, इसके ऊपर नज़र रखना, इसके टोकन के ऊपर नज़र रखना, और ये भी काफ़ी अच्छा खासा एक प्लेटफॉर्म है। इसके ऊपर अलग से एक वीडियो मैं लेके आऊँगा, समझाऊँगा कि ये क्या है और इसे कैसे बेनिफिट मिल सकता है। राइट नाउ इसकी जो एक पॉजिटिव न्यूज़ ये आ रही है कि एफ टी एक्स इसको लिस्ट कर रहा है, बाइनेंस उसको लिस्ट कर रहा है, वो भी जो है वो भी उसको लिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर नज़र रखना। राइट नाउ जो टाइम है, अच्छे एक्सचेंज को पकड़ो, अच्छे कॉइन्स को पकड़ो, शॉर्ट टर्म पे टारगेट रखो, ठीक है। That is the main key point अगर आपको प्रॉफिट कमाना है, ठीक है। प्रॉफिट कमाने का मतलब ये नहीं है कि रोज़ ही मुझे ट्रेड करना है। फॉर एग्जांपल आज की बात करें तो आज मैंने कुछ ट्रेड नहीं किया, आज रेस्ट करो, दिमाग को फ्रेश रखो, कल वापस से प्लान बनाओ, आज प्लान बनाओ कि कल के दिन क्या ट्रेड करना है, कौन कौन से कॉइन डिप के अंदर है, कहाँ कहाँ चैनल्स है, कहाँ कहाँ ब्रेकआउट हो सकता है, उसकी एक लिस्ट बना लो और कल के दिन उसके ऊपर आप ट्रेड करो। और पहले से प्लान बना लो कि भाई अगर ये ऊपर नहीं जा रहा है, स्टॉप लॉस अगर यहाँ पे आ रहा है तो हिट होता है तो होने दो, कोई बात नहीं। अगर आप स्टॉप लॉस रखते हैं तो क्या होता है कि 10 में से सपोज करो 6 मरतबा भी स्टॉप लॉस आपके हिट हुआ, लेकिन आपने स्टॉप लॉस रखा है 2% पे, कितना नुकसान हुआ आपका, टोटल 12% हुआ। लेकिन अगर हम वन इस टू थ्री का पकड़ते हैं, रेशियो पकड़ते हैं, तो 2% के सामने क्या है, 6% का प्रॉफिट। तो 4 अगर कॉल के अंदर आपको प्रॉफिट मिल रहा है, ठीक है, तो कितना हो गया, 24% आपको प्रॉफिट हुआ, 24% प्रॉफिट हुआ, 12% लॉस हुआ, तो ओवरऑल आप कितना हुआ, 12% में आपको प्रॉफिट है, तो बहुत अच्छी चीज़ है। तो इस हिसाब से आपको कैलकुलेशन करना है। लेकिन राइट नाउ आज भी यही हो रहा है कि लोग जो है अपना ये स्टॉप लॉस नहीं रखते हैं, 50, 100, 500 होने देते हैं और फिर एक टाइम ऐसा आता है कि आपको बड़े लॉस से निकलना होता है या आप निकल नहीं पाते, you have to do average, ठीक है। तो स्टॉप लॉस के बिना ट्रेड मत करो, ये बात एकदम मैं तो कहता हूँ कि अपने जो कंप्यूटर स्क्रीन है ना उसके ऊपर एक पट्टी पे लिख के लगा लो कि भैया विदाउट स्टॉप लॉस बाय मत करो या शॉर्ट मत करो, ठीक है। और फाइनली जाने से पहले हम थोड़ा सा BTC की बात करते हैं। BTC वापस से 24,000 के मार्क पे आ रहा है एंड बिलीव मी, वापस से मैं ये कह रहा हूँ कि अगर थोड़ा भी नीचे आता है तो उसको बाय करना अगर चांस मिलता है, क्योंकि BTC नीचे जाने से पहले 25,000 या 30,000 का मार्क ये ज़रूर टच करेगा मेरे हिसाब से, बहुत ज़्यादा चांसेस मुझे लगते हैं।
ओके, और उसके बाद मैं इथेरियम की बात करता हूँ तो इथेरियम भी अगर आप स्पॉट के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं साढ़े पाँच सौ के आसपास मिलता है, ले लो। देर सवेर सात सौ, साढ़े सात सौ, आठ सौ के आसपास इथेरियम ज़रूर टच करेगा, बिलीव मी, क्योंकि इथेरियम की रैली अभी नहीं आई है। लास्ट वीडियो में जो मैंने कहा था लिंक के ऊपर नज़र रखना, लिंक भी अभी अच्छा प्रोग्रेस कर रहा है। इनफैक्ट जितने भी ऑल्ट्स हैं सब में क्या हुआ, दस दस बारह बारह पंद्रह परसेंट की छलांग लग गई। क्यों लग गई? क्योंकि XRP रिकवर कर दिया। Okay, that is the main reason. तो ये crypto का खेल है, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा और इसके बाद और भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएंगे तो आप लोग के साथ मैं ज़रूर शेयर करूँगा। राइट now वीडियो अगर पसंद आया तो उसको ज़रूर लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होंगी वो आप लोग से मिस ना हो। तो दोस्तों अभी तक के लिए बस इतना ही, जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए take care and have a great day.